अध्याय तेरा दबाओ प्रवाह तरंग विद्यू चुम्बो की बन को आपके सम्मुख प्रस्तुत करने का प्रयाज करने। तो समय तो हो चुका है, तीन बच के तीस मिनट हो चुका है तो सुरू कर सकते हैं। दबाओ प्रवाह तरंग विद्यू चुम्ब की बन दबाओ सुभाव गति से भिन्न सम्मिसम आवेश के लिए प्राप्त विवस्ताएं दबाओ है। तो इसको बहुत ही सिंपल दे सकते हैं। जैसे एक प्रेसर जो कहते हैं हम लोग इंगलिस में उसी को दबाओ कह रहे हैं। जैसे कोई गाड़ी खड़ी है उसको धक्का मार दिया तो वो चलने लगता है। वो भी एक प्रकार का दबाओ है। और इस दबाओ का प्रेओग हम बहुत सारे उकरणों में भी करते हैं। जैसे हाइड्रॉलिक पॉंप में करते हैं। तो उससे बहुत सारी बड़ी-बड़ी मसीनरियों को चलाया जाता है। जैसे हम JCV वगर हम देखते हैं उसमें हैड्रॉलिक प्रेसर के थूरू उसके जो इक्लूप मेंट से उसको आपरेट किया जाता है। तो इस तरह से सामान्य रूप में उसको देखा ही जा सकता है। साथ ही इसमें जो सम वी सम आवेश का हैं तो सम का मतलब है कि हम कोई चीज बना रहे हैं। उसमें यदि हम उसका प्रयोग करते हैं तो सम हो गया। को बिगारने के लिए या उसको नष्ट करने के लिए जो उप्योग हुआ वो सम हो गया। तो दोनों ही थरह से दबाव का प्रयोग होते हुए देखा जाता है, जैसे हम कोई लोः को मोड़ करके कोई खिरकी बनाना है, धरवाजा बनाना है, तो वो सब बनाने के लिए भी दबाव का प्रयोग करते हैं, पहले से बनी हुई चीज है, मानलों पुरानी हो गए तो तोड़ने के लिए भी उप्योग कर लेते हैं, तो इस तरह से दबाव का प्रयोग होते हुए देखा जाता है। नेक्स्ट है प्रवाह, निरंतर रस द्रव्य का धाल की और गती प्रवाह है। तो यह जो रस द्रव्य कह रहे हैं, द्रव्य का मतलब लिक्विड है, तो जैसे नदियों का प्रवाह हम देख सकते हैं, और जैसे बॉड़ी में बलड का फ्लो रहता है, वो भी एक तरह का प्रवाह है, हवा का भी प्रवाह होता है, तो इस तरह से जो फ्लो है कोई भी चीज के तरंग होना पाया जाता है हो स्वस्तु में कमपनात्मक गती के रूप में तरंग तरल में अर्थात पानी में हवा के संयोग से अथवा किसी पदार्थ जीव जानवर मानाव के संयोग से उत्पन्न प्रतिक्रिया तरंग रूप में है जैसे मानव के पत्थर फेकने से, खुदने से, हवा के दबाव से पानी कमपनात्म गती अर्थात उपर निचे होता है, सही दोड़ता है यही तरंग के नाम से जाना जाता है, विरल वस्तु में सब्ध, ताप, विद्यूत, कीरन, विकीरन तरंग रूप में प्रमाडित होते हैं तो यहाँ पे तरंग को बताए हैं, तरंग मतलब basically कोई भी वस्तु में जो कमपन है उसको तरंग कहते हैं तो यह ठोस में भी होता है, तरल में भी होता है, विरल में होता है, ठोस का रथा solid है, जैसे मिट्टी पत्थर हो गया, तरल में liquid वाली चीज़ें आ जाती हैं, जैसे तेल हो गया, पानी हो गया, विरल में gas को विरल कह रहे हैं, उसमें oxygen, carbon dioxide, यह सब भी चीज़ें आ जाती ह तो तीने परकार की वस्तूओं में तरंग पाय जाता है फोस में कोई चीज एक दूसरे से ठकराने से पानी को पर पत्थर फेक दिने जो उसमें हल चल होती है उसको तरंग कहते हैं और वायू में भी तरंग होता है जिसको हम ध्वनी तवरंग के रुप में जिसको यहाँ पर सब्द लिखा है और ताप जो है तो ताप भी एक तरह से तरंग ही है जो वायू में संचरित होती है अर्थात एक वस्तू से दूसरे वस्तू में पहुंच जाती है और उसी तरह से विद्यूत, कीरन, वीकीरन यह सब के रूप में तरंग का देखा जाना यहाँ पर बताया जा रहा है अब आगे देखते हैं कि विद्यूत, तरंग क्या चीज होती है यह चुम्बकी धारा के विखंडन से उत्पन प्रवा है चुम्बकी धारा जिन छोटे-छोटे रूप में विखंडित हो पाते हैं वे टुकडे किसी माध्यम से संप्रेशित होते हैं, अर्थाद दोनते हैं माध्यम के बारे में संपून प्रकृति विद्यूत धारा का धारक वहाख होना पाया जाता है संपुन प्रकृति विद्यूत ग्राही है कम से कम या अधिक से अधिक यह कम या अधिक होना दबाव प्रवाह मात्रा विधी से तै होता है तो विद्यूत तरंग के बारे में बता रहे हैं कि जो चुम्बकी धारा है उसको यदि हम विखंडित करते हैं, तो उसके विखंडन से माध्यम में जो प्रवाह उत्पन हो जाता है, वो विद्यूत तरंग है, तो उसको हम लोग अभी देखते ही हैं, जैसे हम जनरेटर से जो बिजली पैदा करते हैं, वो इसी कह एक उदारन है, तो जनरेटर में बेस आर्मेचर भूमता है, जिसमें कॉपर की वाइंडिंग रहती है, तो उसमें वो आर्मेचर भूमने से उसके चुमबकी छेत्र को काड़ता है, उससे उसमें विद्यूत धारप पैदा हो जाती है, जिससे हम आगे कोई भी करण चलाने के लिए उप्योग करते हैं, इस तरह इसमें विद्यूत धारप प्रवाहित हो सकती है, उसको बता रहे हैं कि कम या ज्यादा हो सकता है, जैसे तांबय कितार में ज्यादा होता है, उससे कम अलुमिनियम में होता है, और कई चीजों में बहुत ही कम होता है, जिसको कुछ आलग भी कहते हैं, जैसे लकड़ी हो ग जंग ध्वनी एक से अधिक वस्तूओं के संघर से एक में होने वाली स्वयम स्फूर्थ क्रिया से ध्वनी होना पाया जाता है। ध्वनी पैदा करते हैं इसको राग कहते हैं यह ध्वनी ही है इसी प्रकार से गाय, बैल, भैस, बकरी, जीव जानवर अपने अपने ध्वनी निस्पादित करते हैं। जीव जानवर चीडिया, मेडक, आदी के ध्वनी उन-उन प्रजाती के लिए भासा भले ही हो और प्रकृती के लिए ध्वनी रूप ही स्विकार हुआ है। वैसे ही मानव के लिए भी अपनी भासा अर्थ संगत भले हो अन्य प्रकृती के लिए ध्वनी हुना प्रमाडित है। कोई-कोई जीव जानवर ऐसे हैं जो मानव के संकेत का अनुकरन कर लेते हैं, इस प्रकार ध्वनी और भासा का इसपश्ट स्वरूप मानव को समझ में आता है। अर्थ को इंगित कराने वाले सब्द को सब्द तरंग को भासा तरंग कहते हैं। इन दोनों प्रकार की निस्पत्ती स्थली से जुड़े हुए जितने भी विरल पदार्थ रहते हैं, उनके उपर उसका दबाव होना पाया जाता है। फलता वातावरण स्थली अडू समों के उपर जो दबाव आरूपित हुई और उसमें कमपन तयार हुई उसको हम तरंग कह रहे हैं। इस विधी से तरंग अडू से अडू को संप्रेशित होते हुए अथवा अनुप्राणित होते हुए दूर दूर तक पहुँच जाते हैं। ऐसे सब्द और ध्वने को विध्यूत वाहिता पूर्वक प्रसारित करने की क्रिया को रेडियो टेली वीजन तरंग माना जा रहा है। इस स्वरूप में हमें सब्द तरंग को इसलिए समझना जरूरी है कि हम मानव सब्दों को जितना भी प्रयोक करते हैं उसकी सार्थक्ता को अपने नजरिये में बनाया रखना जरूरी है। क्योंकि हम स्वयम सार्थक होना चाहते हैं सार्थक्ता का स्वरूप पहले इस्पष्ट हो चुका है सार्थक्ता का सुत्र माना के समझदार होने से हैं व्यवहार व्यवस्था में जीने से जीवना कांछा मानवा कांछा को प्रमाडित करने से हैं इसलिए हर सब्द को शक्ता के अर्थ में प्रयोग करना जरूरी है। तो इसमें ध्वनी तरंग के बारे में पूरी बात आई है। तो जैसे एक पत्थर दूसरे पत्थर से टकराने से जो ध्वनी होती है। वैसे ही हम मनुष्य जो बात करते हैं वो भी एक ध्वनी है। जिव जानवरों की जो आवाज हैं वो भी एक धौनी हैं और हवा के चलने से जैसे पेड़ के पत्तों से जो आवाज आती है उसको भी धौनी का इस तरह से प्रकृति में धौनी जो है एक धौनी तरंगे होना पाया जाता है तो इसमें बताये हैं कि हमारा जो भासा है मतलब जिससे अर्थ संप्रेसित होता है, उसको भासा कह रहे हैं, उसी ध्वनी को, और वो मनुस्य के लिए भासा हो सकता है, या एक जिव का उसी प्रजाति के जिव जो उसके संकेत को समझते हैं, उसके लिए वो भासा हो सकता है, लेकिन सेश प्रकृति के लिए ध्वनी ही है, अर में जो अडु रहते हैं उस में दबाव उत्पन होता है उस दबाव एक अडु से दूसरे अडु में वह ट्रांसफर होते होते सामने वाले व्यक्ति तक पहुच जाता है तो इस तरह से ध्भणी एक स्थान से दूसरे स्थान तक पहुंचती हैं और उसको अभी जो हम टेलीफोन और कंप्यूटर इंटरनेट यह सब में जो यूज करते हैं उस रुप में भी बता रहे हैं कि ध्वनी तवरंगों को हम विद्धूत तरंगों में या विद्धूत चुम्बकी तरंग में बदल करके मसीनों को माध्यमसों से दूर दूर तक के संप्रेशित कर सकते हैं तो उसको भी यहां पर वर्णन किया गया है विद्धूत चुम्बकी तरंग को मानव प्रकृतिक विधी से बिजली चमकता हुआ अपने में या प्रकास के रूप में देखता है इसके मूल में निश्चित दूरी में बादल के रूप में निश्चित अच्छे घने बादल का अपने निश्चित अच्छी दूरी में से पास में आने से हुई ध्वनी को ही बादल गरजना कहा जाता है इन दोनों के पास में आने से धर्ती के संयोजन के साथ धर्ती का संबन जुड़ने के साथ विद्यूत प्रवा अपने आप दोनता है जिसका प्रवा जीव, जानवर, मानव, पेंड, पौधे के उपर देखा गया है यही प्राकृतिक रूप में देखा हुआ बिजली प्रकास और प्रभाव है बिजली प्रकास राहगीर को राध देखने के रूप में तो दिखी लेकिन प्रवाह का और कोई सकारात्मक पक्ष में प्रयोग नहीं हुआ इन दोनों स्थिती को देखा हुआ मानव या क्या है कैसा है बहुत कुछ सोचा समझा अन्ततो गत्वा चुम्बकी धारा का विखंडन विधी से जिसको डायनेमो कहा जाता है साइकल के चक्के के साथ घुमा कर प्रकास को प्राप्त किया इसके बाद क्रम से धर्ती पर सभी जगह तक बिजली प्रवाह को दोड़ता हुआ कार्य करता हुआ सब प्रदर्शित है जो प्राकृतिक रूप में बिजली होती है उसको यहां पर बटा रहे हैं कि बादलों के आपस में टकराने से या पास में आने और धर्ती के साथ संयोजन अर्थात उसका बीच में जो हुविडिटी रहती है पानी के जो कंड रहते है उसके माध्यम से धर्ती के साथ कनेक्ट हो जाता है फलसोरों को बिजली का वहां से प्रवाह होता हुआ देखने को मिलता है जिससे देखते हैं कि कई पेंडुके उपर जो बिजली गिरने से वो छती गरस्त हो जाता है और अपने मकानों को सुरक्षित रखने के लिए उससे हम उसमें तडित चालक लगा के रखते हैं तो यह कि प्रवाह का कोई उपयोग नहीं कर पाए हैं अगी तक पर उस बिजली को देख करके मनुस्य के कलपना में बिजली आने से उससे संबंधित यंत्र बना लिए जैसे डाइनेमो जिसको जनरेटर कहते हैं उसको बना करके उसको कोई साइकल के चक्के जैसे बोले हैं तो उस तरह से उसको घुमा करके उसमें बिजली पैदा करके फिर उससे इलेक्रिक बल्बो गएरे जलाके हम उससे कास भी प्राप्त करते हैं और एक और महत्त्रपून बात है इसमें जैसे धनी तरंग के बारे में उपर कहा गया था कि सब्दों को प्रयोग करते हुए यहां पे ध्याना करशन कराए हैं कि हर मनुस्य में सार्थक होने की एक चाहत होती है तो हम कोई भी सब्द का प्रयोग करते हैं तो उसका प्रयोग करते सामें हमें ध्यान रखना चाहिए कि वो सार्थक हो रहा है कि निरर्थक हो रहा है तो यहां पर सार्थक सब्द उसी को कहा है जो जीवना कांच्छा और मानुवा कांच्छा को पूरा करने के लिए सहयक है तो जैसे दर्सन में हम पहले पड़े ही हैं कि जीवना कांच्छा का अर्थ होता है सुक, सांति, संतो, सानन और मानुवा कांच्छा होता है समाधा, सम्रिद्ध, अभै, सहस्तितु तो इसमें पूरक होने के लिए सहयोगी होने के लिए हम जो भी भासा प्रयोग करते हैं सब्द प्रयोग करते हैं वो सभी सार्थक सब्द कहा रहे हैं और इसके विरोध में जो भी सब्द होगा वो निरर्थक सब्द कहा जाएगा आगे है विद्दौ धारा में गोशित विसलेशित दो मुद्दों पर है एक है विद्यूत धारा का स्रोत और दूसरा है विद्यूत प्रवाह में होने वाली क्रिया कलाब तो आगे इन दो मुद्दों पर विशलेशन दिया गया है कि विद्यूत धारा का स्रोत जो है वो क्या चीज होती है और उसके प्रवाह में क्या करेया कलाप होती है उसका प्रोसीजर क्या होता है इसका डिटेल आगे है उसको देखते हैं विद्यूद प्रवाह के मूल में चुम्बकी धारा के विखंडन के बराबर में विद्यूद धारा होना, विद्यूद धारा चुम्बकीता से मुक्त ना होना, फलता चुम्बकी विद्यूद धारा का नाम करन होना सार्थक पाया जाता है, इसमें धारा के साथ परमाडु अ हर माध्यम में सुभावगती के रूप में जो अड़ूओं का संकोचन प्रसारण बना रहता है। विद्यूत प्रवाह की स्थिती में वह संकोचन प्रसारण बढ़ जाता है। संकोचन प्रसारण विधी से ही प्रवाह और दबाव बनी रहती है। संकोचन विधी से दबाव, प्रसारन विधी से प्रवाह होता हुआ देखने को मिलता है इसी करम में दौरता हुआ विद्यूत प्रवाह अपने निकटवर्ती वातावरन में जितने भी वीरल वस्तुमें रहते हैं उन पर अपना प्रभाव प्रसारित करता है, फलस्वरूप विद्युद्धारा के साथ साथ उसका प्रभाव छेत्र बना रहता है, इस प्रभावी छेत्र को अतिप दबाव प्रवाह रूप में भी देखा जा सकता है, सरवाधिक दबाव प्रवाह के साथ भी देखा जा सकत सबस्ता है तो इसमें यह बात को बता रहे हैं कि विद्यूत जो है उसके सांसा चुम्बकीता सदेव बनी ही रहती है और इसका जो तो उत्पन होता है तो इसको बता रहे है तो तो इसमें आगे जो बता रहे हैं कि जो विज्ञान में जो बताया जाता है कि कहीं भी विद्युद्धारा का प्रवाह होता है तो उसमें परमाडवन सर्थात इलेक्ट्रॉन का फ्लो उस वायर में होना पाया जाता है तो उसमें यहाँ पर लिखा है कि उसको यदि ठीक से निरिक्षन परिक्षन हम करते हैं तो यह पाया जाता है कि उसमें जो वाइब्रेशन है कोई भी माध्यम है उसमें जो वाइब्रेशन रहता है तो विद्युद्धारा होने की स्थिति में वाइब्रेशन बढ़ जाता है स्वंकोचन प्रसान का मतलब होई है, वाइब्रेशन का बढ़ जाना, तो उस विधी से जो है विद्युद्धारा का प्रवा होता है, वाइब्रेशन के रूप में, उसको यहां पे बताया जा रहा है, उसको परिक्षन निरिक्षन करके यंत्रोप के माध्यम से देखा जा सक होता है, और आगी यह भी बता रहे हैं कि किसी भी माध्यम में जब विद्युद्धारा का प्रवा होता है, तो उसके आस-पास में उसका एक प्रभाव छेत्र बन जाता है, जिसको हम इसको अच्छा उधारन के लिए देखें, तो ट्रंसफार्मर के रूप में देख सकते ह हैं, ट्रंसफार्मर में जैसे एक वायर रहता है, उसके उपर दूसरे वायर को लपेड दिया जाता है, और उसका जो है, कोई डारेक्ट कॉंटेक्ट नहीं होने के बावजूद भी दूसरे वायर में जो है, वो करेंट फ्लो होने लगता है, तो इस रूप में हम देख सकत के फॉर्म में भी देखा जा सकता है, जो इस रूप में भी उसको देख सकते हैं, विद्यूद प्रवाह अपने में नियंतरान के सीमा में कोई हानी प्रद वस्तु नहीं है, नहीं या स्वैम में प्रदूसान युक्त कोई उर्जा है, या विद्यूद उर्जा अपने में प्रदूसान मुक्त ही है, इसके उप्योग से प्रदूसान पैदा करें या ना करें, या माना विवेक पर निर्भर है, इस पर अच्छी तरह से अपने को सैयत ना लेना सहज सुलाव है, दूसरी और इसकी अर्थात विद्यूद उर्जा की विद्यूद की उपलब्धी में प्रवित्य होने की जो आवस्यक्ता है, या प्रदूसान मुक्त होना तभी संभव है, जब धर्ती की संतुलित ताको वरी बिन्दू के रूप में हम देख, आज इस दृष्टी की आवस्यक्ता है, दृष्टी का सुभाव मानसिक्ता ज्यान, विवेक विज्यान के रूप में सार्थक कारे करता हुआ देखने को म बिलता है। इस बात को बताया जा रहा है कि विद्यूत प्रवाज अपने में कोई प्रदूसर्ण नहीं है, क्योंकि चुम्बकीता भी एक प्रकृतिक वस्तु है, उससे जो उत्पन्म होने वाली विद्यूत है, वो भी प्रकृतिक वस्तु है, जसा आगे की विवरन आया कि जो भी प्रकृति में वस्तुए है सभी जो है विद्यूत की धारक वहाख होती है उसमें उर्जा अपने आप में कोई प्रदूसन नहीं है है कि इसको प्रयोग करने से हम प्रदूसन कर सकते हैं या उसको उत्पाधित करते समय तो उससे बचने के लिए बता रहे हैं कि जो धर्ती का जो ताप है उसको केंदर बिंदू में रखना चाहिए धर्ती का ताप यदि संतुलित रखते हुए हम कितने भी विद्यूत का उत्पादन करते हैं या उसका प्रयोग करते हैं तो उसमें कोई भी आनी नहीं है इसके लिए यहां पे ज्ञान विवेक और विज्ञान का होना अवस्यक है बोल रहे हैं तो कोई भी विद्यूत का करोनों का हम उप्योग करते हैं या उसको उत्पादन करते हैं उसमें विवेक होना अवस्यक है विवक का अर्थी है कि धर्ती का ताप कैसे संतुलित रहेगा इदि ताप संतुलन को हम लक्ष में रखते हैं और उसके बाद कितना भी विद्यूत का उर्जा का प्रयोक करें उससे कोई हानी नहीं होगी सहस्तित वादी ज्ञान विवेक विज्ञान विधी से हम धर्ती और मानाव के सहस्तित्यों को ध्यान में ला सकते हैं मानाव और धर्ती का सहस्तित्यों समझ में आने की स्थित्य में धर्ती का स्वास्त वरी स्थित्य में आना प्रदूसर्ण मुक्ती का उद्देश वरी स्थित्य में आना एक सुभाविक प्रक्रिय रहेगी विकल पहले से ही स्पष्ट है थोड़ा सा ध्यान देने की आवस्यक्ता है तो इसमें धर्ती और मनुस्य का जो संबंध है उसको बता रहे हैं कि हम मनुस्य जो इस धर्ती में ही रहते हैं धर्ती यदी प्रदूसित हो जाती है तो हमारे अस्टित्व पर खत्रह हो सकता है तो इसके लिए विद्यू तूर्जा के उत्पादन के जो वैकल्पिक स्रोत है उनको हम प्रयोग में ला सकते हैं तो इतनी बात यहां कही गई हैं आगे देखते हैं जल प्रवाह बल को हम उप्योग करें न करें प्रवाह तो हर देश काल में बना ही रहता है रितु संतूलं की सटीकता इन नदीओं के अविरल धारा का स्रोत होना ही समझदार मानों को स्विकार होता है इसी के साथ वन खनीच का अनुपाद धर्ती पर कितना होना चाहिए इसका भी ध्यान सुईसपस्ट होता है इसमें ध्यान देने का बिंदू यही है कि हर देश में विभीन स्थितियां बनी हुई है हर भी भी भीनता में वहां का रित्जween संतुलन अपने आप में सुवी स्पष्ट रहता ही है तो पहले जैसे जो वेकल्पिक उरजा के सुरोतों की बात आई उसमें जल परवा को एक वेकल्पिक उरजा का शुरोत के रूप में देख रहे हैं तो जैसे नदियों में जो जल प्रवा है वो हम उसको उपयोग करे या ना करे वो हमेशा प्रवा बना ही रहता है और बता रहे हैं कि यदि हम जो रितु संतुलन को पहचान करके उसको ठीक से यदि हम बना लेते हैं तो यह जो नदियों में जल का प्रवा है व तो अविरल, अविरल का अर्थात है बिना रूके, वो प्रवाह बना रहेगा जिससे हम निरंतर विद्यूत उर्जा को प्राप्त कर सकते हैं या उससे बना सकते हैं। जिससे छोटी से छोटी, बड़ी से बड़ी गाड़ी चल सके। उसकी उपलब्धी जैसा खनीज तेल उपलब्ध होता है, ऐसा हो सकता है। अथ्वा सूर्य उर्जा और बैटरी विधी तीनों को अपनाए रखेंगे। इस क्रम में मानव का मन सज जाए, मानव एक बार ताकत लगाए तो प्रद्योगी की संसार अर्थात, प्रवाहबल के साथ जूजते, मानव जाती से, प्रकृती के साथ होने वाले पापकर्म, अपराद कर्म रूख सकते हैं। तो इसमें आगे बताए हैं कि जो सडकों में चलने वाली गाड़ियां हैं, जो हम पेट्रोस या डीजल से चलाते हैं, उसमें बैटरी का उप्योग करके उसको विद्यूतूर्जा से चला सकते हैं। और कुछ-कुछ मसीने जिसमें बैटरी का प्रयोग करते नहीं बनेगा, उसमें हम बायो डीजल का प्रयोग कर सकते हैं। इसमें डीजल का वर्णन इसलिए आया है, बिजली को बताते हुए भी क्योंकि पहले ही जैसे वर्णन आया कि हमको धर्ती का ताप है, उसको केंदर में रखना बहुत जरूरी है। तो क्योंकि ज़्यादा तर जो धर्ती का ताप है वो खनीच तेल के प्रयोग से ही बढ़ता है, इसलिए बताया कि उसके जगे में हम बायो डीजल का प्रयोग कर सकते हैं। आगे है नेती विधी से मानाव का प्रकटन, वनस्पती और जीव संसार का प्रकटन होने के बाद हम स्विकार कर चुके हैं, समझ भी चुके हैं, इसके बाजूद नेती के साथ अपराद में जुड़ गए, इससे छुटना आवस्यक है। जल प्रवाह एवं सूर्य उस्मा उक्त दोनों स्रोद पर विचार करें, तो यहां पता चलता है कि मानाव प्रयोग करे ना करे, प्रवाह रहता ही है, सूर्य उस्मा हर समय धर्ती को चुबा ही रहता है। इसको भले प्रकार से हम समझ सकते हैं, अपने ज्ञान, विवेक, विज्ञान, पूर्वक, प्रयोग और प्रद्योगी की विध्धी को अपना सकते हैं, तब विध्यू स्रोद जितना चाहिए मानाव को उससे भी कई गुना रहना संभावित है। तो इसमें वर्णन किया गया है कि हम पहले भी चीज अध्यान कर चुके हैं, समझ चुके हैं, कि जैसा अभी भी पढ़ाई में आता ही है कि मानाव का प्रकटन से पहले ही जो वनस्पती का प्रकटन और जीव का प्रकटन जो है हुआ रहता है, उसके बाद ही मानाव का प्र पहुच नहीं है तो मानाओं का प्रकृति किस्ता जो संबंध है उसको ध्यान में रखते हुए हमको विद्यू तूर्जा का प्रयोक करना चाहिए और अपने लाइफी स्टाइल को उस तरह से ही बनाना चाहिए और आगे इसमें बता रहे हैं कि धर्ती में हर समय जल का प्रव अधिक विद्यूत उर्जा को प्राप्त करने की संभावना है है अगे है हर मानाओं उर्जा स्रोत से धनी रहने की इक्षा रखता है समझदार मानाओं उपयोग सदउपयोग प्रयोजन सुनिश्चित करने के अर्थ में जीना बना ही रहता है इससे मानाओं मानाओं से वि स्वास्विधी से ही उप्त दोनों प्रकार के स्रोत उप्योग कर सकते हैं। इससे ही धर्ती में मानव, इस नेती विरोधी, मानव विरोधी, प्रकृती विरोधी कारेक्रम से मुप्त हो सकता है। विरोध की स्थान पर परस्पत पूरक उपयोगी सहकारी होना प्रमाणित होता है उर्जा क्रिया कलाप के मूल में चुम्बकी बल संपनता का जिक्र प्रयोग हो चुका है ऐसे चुम्बकी बल संपन्ता कहां से है कैसे है इस मुद्दे पर प्रश्ण अध्यन करने में ततपर प्रत्यक माना में होना सभाविक है। इस मुद्दे में यही स्पष्ट हो चुकी है कि व्यापक वस्तु संपूर्ण एक वस्तु में डूबा भीगा घीरा हुआ है। तो आगे इसमें बता रहे हैं कि यह जो चुम्बकी बल संपन्ता है तो प्रकृति में जो भी वस्तु हैं उसमें यह बल संपन्ता कहां से आ जाती है यह उर्जा संपन्ता कैसे हो जाते हैं। तो इस तरह से प्रश्ण होना सभाविक है हम सभी के मन में इस तरह से प्रश्ण बनते ही हैं तो उसको आगे उत्तर कर रहे हैं कि क्योंकि व्यापक वस्तु का अर्थात जो एक ही काई और दूसरी काई जैसे एक धर्ती दूसरे धर्ती के बीच में एक तारे दूसरे तारे के बीच में जो खाली स्थान दिखता है और एक में और दूसरे पीड़ के बीच में जो खाली स्थान दिखता है उस खाली स्थान कोई व्यापक वस्तु कह रहे हैं तो वो स्वयम में उर्जा स्वरूप है तो बाकी प्रकृति के जितनी भी वस्तु है रथा जो भी अडू परमाडू है उसी में ही डूबे भीगे घिरे हैं तो उसमें उर्जा में डूबे भीगे घिरे रहने के कारण ही वो भी उर्जा संपन होने के कारण बल संपन है चुमबकी बल संपन है उसी चुमबकी बल के कारण से जुड़ने की प्रवित्ती दीखती है तो एक परमाडू दूसरे परमाडू से जुड़ करके जो अडू बनाता है एक अडू दूसरे अडू से जुड़ करके जो रचनाये बनाते हैं तो व्यापक वस्तु संपून प्रकृती में वस्तु में पारगामी है, इसलिए प्रत्येक वस्तु व्यापक वस्तु में भीगा रहता है, वस्तु अपने में उर्जा प्रकास प्रकाशन करता हुआ गवाहित होने के उपरांत ही हर माना वस्तु के उर्जा संपन होने का नुमान होना पाया जाता है ऐसे अनुमान के अंतरगत ही इसका स्रोथ क्या है इसका उत्तर व्यापक वस्तु में ही संपुन वस्तु रहने का ज्यान होने के उपरांतिया पता चला कि व्यापक वस्तु ही मूल सामे उर्जा है उर्जा संपन्ता के रूप में प्रत्येक वस्तु चाहे वे अडू हो परमाडू हो परमाडू अन्स क्यों नहीं हो ये सब इकाईयां उर्जा संपन्न रहना इसकी नित्य क्रियाशीलता से बोध हो गया इस विधी में प्रत्य की काई में उर्जा संपन्ता बल संपन्ता की स्विकृति स्थिती गती के आधार पर संपन्न हुई ऐसी उर्जा संपन्ता प्रत्य की काईब के एस्वर्य में वयभाव रूप में चुम्बकी बल संपन्ता अडो भार बंधन के रूप में माना को समझ में आया जह संपून वस्तुएं अपने में संपून रहते हुए संपून के साथ अर्था धर्ती के साथ पूरकता आवस्यक्ता को प्रमारित करता हुआ देखने को मिलता है इस मुद्दे पर भी थोस तरल वीरल वस्तु में अपने अपने जाती वस्तु के साथ सहयोग उपयोगिता को प्रमाडित करने में तत्पर होने के रूप में स्थिती गत्यों के रूप में इस पस्ति किया गया है। इस विधी से धर्ती के संपून वैभाव के अंगभूत जितने भी कार्य विन्यास है वह सब सहज अभिवक्ति के साथ ही है। वस्तु को हम क्रिया सील देखते हैं जैसे नदियों का बहना है और पेणों का बढ़ना हो गया वनुस्ये के जीव जन्तु के क्रिया कलाब को देखते हैं तो हर वस्तु के क्रिया कलाब के मूल में उर्जा होती है उर्जा संपन्ता होती है तो उसको बता रहे हैं कि यह सब वकीबल संपन्त है, जिसके कारण सी हो अडो बंधन और भार बंधन बनाते हैं, अडो बंधन के कारण से परमाणू अडो बनाता है, भार बंधन होने के कारण से एक दूसरे के साथ वो जुड़ करके रहते हैं, जैसे धर्ती है, तो धर्ती पे जितनी भी वस्तुए है, वो मिट्टी को देखें तो मिट्टी पेंट पौधों के लिए पूरक होती है मिट्टी में ही पेंट पौधे उपते हैं फिर पेंट पौधे जिवजन्तों के लिए पूरक है पेंट पौधों को खाकर ही जिवजन्तों बड़े होते हैं रहते हैं और सांथ में उनका आवास स्थली जो है सभी का मिंठी ही है अर्थाथ पडार्था वस्ता है और इन सब के सांथ ही मानो रहता है तो इस तरह से सब का आपस में सह स्थित है और यह सभी मानो के लियasak है तो उसको बता रहे हैं कि हम अपने विवेग का प्रयोग करके हम भी इन सब के लिए पूरक हो सकते हैं और आगे ये बताए हैं कि ये जो विद्यूत उर्जा है वो धर्ती से ही उत्पन होते हैं और अंततो गत्व उसी में समा जाते हैं तो जो एक तरस बताए कि चुमबकी छेत्र को विखंडित करने से ही वो विद्यूत पैदा होती है और अंततो गत्व धर्ती में समा करके पुना चुमबकीता में परिवर्तित हो जाती है और क्योंकि यह बताए हैं कि धर्ती पर जितने भी वस्तुएं हैं वो सभी विद्यूत के धारक वहा कर था सभी में चुमबकीता होती ही है तो वो जो विद्यूत के रुप में जो आवेश हुआ रहता है वो पुना सामान ने होके चुमबकीता में प्रवर्तित हो जाता है जैसे हम कोई वस्तू को जैसे पानी को हम लेकर कि गरम कर देते हैं उसको चोंड देते हैं कुछ समय के बाध उसका जो ताफ है आस पास के हवा के कड़ों में वितरिथ हो करके ओसामान्ने हो जाता है उसी तरह विद्यूत भी एक तरह से आवेसित गती है जो सामाने होकर के पुना चुम्बकीता में परिवर्तित हो जाती है आगे है धर्की के ही अंग भुद्रव्य के रूप में चुम्बकी द्रव्यों को पाया जाता है इसके परस्पर यांत्रिक्ता वस चुम्बकी धारा की विद्यमानता उसके विखंडन वस विद्यूत धारा उसके संपून प्रयोजन के अनंतर अत्वा उप्योग के अनंतर संपून विद्यूत धारा धर्ति में समा कर पुना चुम्बकीता के रूप में परिवर्तित हो जा सास्वत सोतों से जोड़े जाने की संभावना समिचीन है ही अते इस विधी से हर चुमबकीता से विद्यूत प्रवाह तथा पुना चुमबकीता तक पहुँच जाते हैं अर्था चुमबकी धारा को विखनित करके जो हम विद्यूत उर्जा में परिवर्तित किये रहते हैं वो पुना जो है विद्यूत उर्जा चुमबकीता में परिवर्तित हो करके वो समानने हो जाता है तो इस तरह से हम कितना भी विद्यूत का पादन करें वो उर्जा कभी भ खतम होने वाली नहीं है तत्य हमें समाज में आचुका है कि चुमबकी इता वस्तु में प्रकट होता है ऐसे चुमबकी द्रव्यों को सशम्मुक यांत्री की विधी से निश्चित अच्छी दूरी पर इस्थित करने की स्थिति में इन दोनों की परस्पर्ता में चुमबकी द्धारा का मतलब एक दूसरे के साथ मिलने की प्रवित्ति इन दोनों वस्तु के बीच कितने भी अड़ी परमाडू विलल रूप में रहते हैं इन्हें चुमबकी प्रभाव च्छेत्र में होना पाया जाता है इसका विखंडन इसके विखंडित क्रम में धारा को प्रवा हम दो चुमबक लेंगे तो देखते ही हैं कि चुमबक को रखने से पास में रखने से दोनों एक दूसरे को आकरसित करते हैं उसमें आकरसन होना पाया जाता है और उसके जो धुरों को बदले है तो उसमें प्रतिकरसन भी होता है एक दूसरे से दूर जाने की जो प्रवित रहेंगे वह स्ढवपकी छेतर में होना पाया जाते हैं अर्ठा उसके वीच में कोई भी अडू परमाडू को तो जैसे कोई वायर को हम गती कराते हैं उसमें कोई कुंडली जिसको कहते हैं तो वह गती करने से उसे फ़ीधिन ने विश्चेत्र कtrack अyes और माध्या में संप्रेशिक करके उसके किसी भी उपकर्णों को चला सकते हैं। ऐसे विखंडन क्रम में क्या कोई वस्तु द्रव्य बना रहता है की नहीं। इस मुद्दे पर यही इस पस्थ होता है की हर अवकास में कुछ न कुछ संख्या में अडू होते ही हैं। यही अडू चुम्बकी धारा के प्रवाः छेतर में होना भी स्पस्थ हो चुकी है। विखंडन क्रम में इस अवकास में चुम्बकी प्रवाः छेतर में आये अडू में विद्यु धारा से प्रभावित होना सुभाविक है। इसी के साथ साथ विय भी अनुमान होता है कि चुम्बकी प्रभाव और विखंडन दबाव के साथ इन अड़ु का परमानु में विघटीथ होकर परमानु अंसों के रूप में दौडने लगने की सम्हावना बनी रहती है। विद्यूत प्रवाह के साथ, यद्यपी प्रवाह के साथ माध्यम पर होने वाले प्रभाव, उसके फलसुरुप होने वाली क्रिया इसपश्ट होती है, माध्यम पर विद्यूत प्रवाह प्रवाहित होते ही, उसमें संकुचर प्रसारण बढ़ना हो ही जाता है, इसको हर जि और प्रभाव प्रमाडु करके और परमाडु अंसों में विखंडित नूहर के लिए बंचुके हैं प्रवाहों को नियंत्रित करने, सहियत करने, विभाजित करने, उपयोग करने, नापने और सुनिश्चित करने के जितने भी उपकरन बन चुके हैं, परियाप्त लगते हैं यदि आगे और कोई आवस्यक्ता होने की स्थिति में मानाव में सोधन उसंधान प्रवित्ती है ही, इससे आपूर्ती होना संभावित है, इससे आस्वस्थ होते हुए सास्वत, निरंतर, प्राप्त, विद्यूत, निस्पादित, यंत्रों को संचालित करने के लिए शुरोत का उपयोग करने के लिए जो भी आवस्यक कंपकरण है वो अभी मानों जाती में परयाप्त रुप में बनाया जाच कुछा है और उसका प्रयोग करना एक तरह से हमारा स्वभाग्य है उसको प्रयोग करना ही चाहिए वो हमारे लिए बहुत बढ़िया बात है ऐसा बता रहे है और यदि आवस्चेक्ता पड़ती है आगे तो मनुस्य में तो है ही कलपना सेलता तो आगे और उक्रणों को बनाया भी जा सकता है तो इस तरह से यहां पर बात को बता रहे हैं तो विद्यूत का प्रयोग मतलब कोई भी मतलब खराब चीज नहीं है वो बहुत ही अच्छी चीज है ऐसा इसको बताया जा रहा है विद्यूत का प्रयोग करके हम जो है एक तरह से प्रदुसन मुक्त तो उर्जा के सुगत को प्राप्त कर सकते हैं. आगे देखते हैं, आज तक पुरुसार्थी मानाव से बैटरी के रूप में जो उपलब्धिया हुई है, उसमें सेल वाली बैटरी और प्लेट वाली बैटरी. पहले सेल वाली बैटरी में एक कार्बन प्लेट होना पाया जाता है उसके चारो और रसायन द्रवे और जींक या सीसा का कवच होना पाया जाता है इसके अंदर जो रसायन द्रवे रहता है वहां सीसा या जींक के साथ क्रिया करते हुए अडू के रूप में आवेशित होकर अपने प्रभावचेतर के विद्यूत प्रशारन किया करता है यह प्रभावचेतर एक के साथ एक जुरकर कारवन के साथ जुड़े रहते हैं इसलिए इसमें विद्यूत प्रभावचेतर हो पाता है इस बैटरी से बल्ब जलते हुए देखते हैं तो यहां पर बाबा जी जो है वो मनुस को अभी जो माना जाती है उसको एप्रिसेट करते हुए बोल रहे हैं कि माना बैटरी के रूप में एक बहुत बढ़िया चीज को बनाया है फिर जो दो प्रेकार की बैटरी होती हुए उसको भी बता है एक जो कारवन और जीनक बैटरी होती है जो हम घड़ी के सेल वगयरा जो रहते है और दूसरा बल्ब जलाना और अलग-अलग करणों को चलाना हूँ तो हम देखी रहे हैं। आगे हैं दूसरी विधी, प्लेट बैटरी के बारे हम आगे बता रहे हैं। दूसरी विधी से प्लेट बैटरी में भी रसायन द्रव्य, अमल लवान आदी द्रव्य होते ही हैं। अमल लोग तो होते ही हैं। इनके संयोग में आये हुए धात्वों में क्रिया संपन होना सुभाविक रहती है। इसमें धात्व अडवों को आवेशित करने के लिए प्रवाह को पहुंचाया जाता है। यह विद्यूत प्रवाव उस बैटरी का वच में इस्थापित धात्वों पर प्रभाव डालता है। के आराम में उसमें विद्यूत प्रवाह को प्रयोजित करते हैं। तथा प्रकृति का अनुपाती सोसन ना हो इसके सुनिश्चित होने की आवस्यक्ता ना सुनिश्चित होने की आवस्यक्ता है यह मिस्प्रिंट हो गया नहीं है वो हैर आएगा इसमें जो प्लेट वारली बैटरी होती है जिसका जीकर हम पहले किये थे जो लेड एसीड बैटरी जिसको कहते हैं तो जिसमें प्लेटों के बीच में एसीड भरा रहता है उसमें उसको जैसे चार्ज करते हैं तो उसमें जो प्लेट रहते हैं, वो चार्ज हो जाते हैं, उसको फिर हम बाद में बल्ब जनाने के लिए, जिसको सेल्फी स्टार्ट में भी यूज करते हैं, उस तरह से उसको प्रयोग भी कर सकते हैं, इस तरह से बता रहे हैं, फिर आगे प्रयोग करते हुए प्रकृति का सोसन नहूं इस बात को ध्यान में रखना जरूरी है ऐसा बता रहे हैं तो इसको अब ओवराल पूरे चेप्टर को समप कर लेते हैं तो एक तरह से इसमें जो दबाव है प्रभाव है दबाव और प्रभाव उसके बाद तरंग की बात आई फिर विद्यूत तरंग और ध्वनी तरंग इस तरह से बताए हैं तो दबाव प्रभाव विधी से कोई माध्यम में हम तरंग को पैदा करते हैं इस तरह से बता रहे हैं उन्ही तरंगों को विद्यूत और ध्वनी तरंग की रूप में होना पाया जाता है तो ध्वनी तरंग का देखते ही हम कि ध्वनी तरंगे भासा के रूप में उप्योगी होना पाई जाती है हम मनुस्य से एक दूसरे को अपनी भाव को पहुचाने के लिए इसका उप्योग करते हैं तो इस तरह से ध्वनी एकाई से दूसरे एकाई में कोई संकेत को पहुचाने के लिए ध्वनी का प्रयोजन सिद्ध होते हुए हम देखते ही हैं इसमें बात आई कि ध्वनी का प्रयोग करते सामें हम ध्यान रखें कि उसका सदुपयोग हो जाए अधाद मानों के विकास में और प्रकृति के विकास में उसका सदुपयोग हो गया यदि उसके लिए कोई विरोधी चीज़ हो गई तो वो जो है उसमें उसका दुरुपयोग हो गया तो इस तरह से हम भासा का प्रयोग करते समय ध्यान रखी सकते हैं कि हम किस तरह से भासा का प्रयोग करें, किस तरह से हम एक तरह से पुस्तकों को बनाएं, किस तरह से लेक को लिखें, तो उस सब ही को करते हुए हमको भासा के सदुप्योग के ध्यान में रखना आवस्यक है. ये एक बात आई, दूसरा आ रहा है कि अपने आप में एक प्रदूसर मुक्त उर्जा है और उसके जो उत्पादन के तरीके हैं उसके लिए बहुत सारे वैकल्पिक सुरोद बताए कि जैसे नदियो में जंतर प्रवाह बना रहता है, सूर्य का ताब जो है धर्ती को हरसना च गवांट कर सकते हैं और उसका भरपूर उपयोग किया जा अइसा इसमें एक appreciation भी आया है कि विध्यूत का प्रयोग करके हम जो ख्नीज देल का उपयोग करते हैं वहांनों में उससे होने वाले प्रदूसर से में बच सकते हैं और बैटरियों का उपयोग करके सडक पे जो वहान हैं उसमें भी उपयोग कर सकते हैं और अन्य बहुत सारे जो करन हैं उसमें भी उसका प्रयोग किया जा सकता है तो यह जो विद्यूत उर्जा है, इसको बनाते समय, उसको उप्योग करते समय, धर्ती के ताप को संतुलित रहे, इसको ध्यान में रखने को यह बहुत बड़ा इसमें मुद्ध बताये हैं, और आगे उसको यह भी बताये कि धर्ती के साथ जो मानों का संबंध है, क्योंकि धर्ती में जो सेस जो चीजें हैं, जैसे पेरपवध हैं और जीव जानवर हैं, उसके आने के बाद ही मनुस्य आता है, और वो सब स्वस्थ रहने से ही मनुस्य भी स्वस्थ रह पाता है, यदि धर्ती प्रदूसित हो जाते हैं, तो हम माना भी स्वस्थ नहीं रह तो वो जो है सार्था के पुर्णिता और बहुत ही अच्छा है इस तरह से पूरे चेप्टर में बात आई है और आगे कोई प्रश्ण होगा तो इसको देख लेते हैं तो आप सब को बहुत बहुत धन्यवाद वजी इतना द्यान से सुनने के लिए और आकेश भीयक का बहुत बहुत धन्यवाद की मुझे ये अवसर दिये प्रस्तुती करने के लिए